कभी फुर्सत हो तो जगदम्बे निर्धन के घर भी आ जाना। हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। नवरात्रि की पुनराहुति का समय आ गया है। माँ का भोग बनाना है, हवन करना है, नगर कोट वाली माता के नाम के थापे लगाने हैं। जो हमारी पुराने ज़माने की माताएँ हैं, बहनें हैं, वो भोग बनाना जानती हैं। जिन्हें आइडिया नहीं है उन्हें मैं बता रही हूँ कि कैसे माँ का भोग बनाना है, कैसे हवन करना है, कैसे हमें पूरी तैयारी करनी है। तो हमें चने रात को ही भिगो देने चाहिए कम से कम सात आठ घंटे के लिए, और एक चम्मच नमक डालकर उबाल लेने चाहिए पाँच से छः सीटी। आलू भी उबाल लेने चाहिए एक दो सीटी, और उसके बाद हलवा की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो मैंने चने उबाल लिए हैं, पानी निकाल दिया है एक्स्ट्रा जो था थोड़ा सा, मैं ज़्यादा पानी नहीं रखती हूँ, अंदाजे से रख देती हूँ। और फिर मैंने देसी घी डालकर उसमें हींग जीरा डाला, हरी मिर्च डाली और चने डाल दिए। थोड़ा सा मैंने काला नमक डाला क्योंकि मैंने उबलते के टाइम पे नमक डाल दिया था। और उनको थोड़ा सा चलाएंगे, सूखा धनिया, हरा धनिया, नमक सब डालकर और माँ के चने प्रसाद के तैयार। इनको ज़्यादा देर तक नहीं भूनना होता है और इस तरह से माँ के चने बन जाते हैं। अब हम बनाएंगे हलवा सूजी का। चने के बाद हलवा की तैयारी शुरू कर दें। जितनी सूजी उसके वन फोर्थ ज़्यादा हमें शुगर लेनी है। तो हमने डाला है शुद्ध देसी घी, घर का बनाया हुआ, एक कटोरी देसी घी, एक कटोरी सूजी, यानी जितना हम सूजी लेंगे उतना ही हमें घी लेना है। तो कढ़ाई में हमने घी गरम किया, उसमें डाल दी हमने सूजी। इस और मैं एक चम्मच बेसन ज़रूर डालती हूँ, उससे बहुत अच्छा खिला खिला हलवा बनता है। अगर आपने कभी ऐसे नहीं बना है तो एक बार मेरे तरीके से बनाइएगा। दूसरी तरफ मैंने रख दिया है गरम करने के लिए पानी और उसमें डाल दी है मैंने चीनी। तो हम पानी को खौला लेंगे और उसमें चीनी डाल देंगे। चाशनी नहीं बनानी है फ्रेंड्स, सिर्फ हमें पानी को उबालना है। इस तरह उबाल कर जो पानी हम सूजी में डालते हैं तो इतना स्वादिष्ट हलवा बनता है। कभी आप इस तरह से बनाकर ज़रूर देखिएगा। अपनी श्रद्धा शक्ति हो तो उसमें आप ड्राई फ्रूट डालिए और जो भी प्रसाद आपकी श्रद्धा शक्ति का है आप वो बना सकते हैं। तो देसी घी में बन रहा है ये हलवा। और जैसे ही सूजी हमारी भुनेगी, हमें भून सूजी को पंद्रह बीस मिनट भूनना है, जब तक चीनी और पानी को उबाल लिया। और चाशनी नहीं बनानी, मैंने पहले बताया है। ध्यान से चीनी वाला पानी हमें उसमें डालना है सूजी में। बहुत सेल्फ लीगल मतलब डालें कि आप के ऊपर पानी नहीं आना चाहिए, उसकी स्टीम भाप एकदम से निकलती है। और दस पंद्रह मिनट चलाते रहें, दस पंद्रह नहीं पाँच सात मिनट तो ज़रूर चलाना है।
और इस तरह से हलवा हमारा तैयार। आप जब उसको हलवे को चलाकर देखेंगे तो उसकी लेयर बनने लगे, समझ लीजिए हलवा हमारा तैयार है। पाँच सात मिनट चलाना है बस। एक थाली में देसी घी लगाएँ, उसके बाद उस हलवे को उसमें शिफ्ट कर दें और अपनी मर्ज़ी के ड्राई फ्रूट डालें। आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं, इलायची डालना चाहते हैं, जो भी आपको ठीक लगे, और नहीं डालना चाहते तो ना भी डालें, कोई बात नहीं, ये अपनी मर्ज़ी से है। जो भी प्रेम पूर्वक माँ को भोग लगाना है, आओ माँ भोग लगाओ माँ, कभी फुर्सत हो तो जगदम्बे निर्धन के घर भी आ जाना, जो रूखा सूखा मिले उसका भोग लगा जाना। तो प्रेम पूर्वक माता का खुशी खुशी प्रसाद बनाना चाहिए। जितनी खुशी के साथ आप प्रसाद बनाएंगे उतनी आपको अच्छा लगेगा। अब सब्जी की तैयारी शुरू कर दी है। आलू को उबाल कर फोड़ लिया था, देसी घी गरम करा। उस, आप चाहें उबले हुए आलू की सब्जी कढ़ाई में, फ्राई पैन में किसी बना सकते हैं। मैं कुकर में बना रही हूँ, इसमें सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देसी घी गरम करने के बाद हींग जीरा डाला और टमाटर डाल दिए, हरी मिर्च डाल दी। हमें ज़्यादा मिर्च नहीं डालती है क्योंकि कन्या ज़्यादा मिर्च नहीं खाते बच्चे। तो टमाटर भुन गए, देख लीजिए आप कितने अच्छा मसाला भुनकर तैयार हुआ है। उसमें उबले हुए आलू डाल दिए, उनको अच्छी तरह से मिलाएंगे और पानी डाल देंगे और इस तरह से सब्जी हमारी आलू टमाटर की सब्जी तैयार। अगर टमाटर की सब्जी नहीं बनाना चाहते, खाली आलू की सब्जी बनाएं तो उसमें एक चम्मच अमचूर डाल दें, सब्जी वो भी बहुत टेस्टी लगेगी। मिर्च का ध्यान रखें, ज़्यादा मिर्च हमें नहीं डालनी है। बस वही रेगुलर मसाले, हल्दी, नमक, धनिया और इस तरह से सब्जी तैयार हो जाएगी। अब लगाएंगे हम पूरी के लिए आटा। पूरी के लिए आटा हमें बहुत नरम और मुलायम लगाना होगा। तो हमने आटा लिया, उसमें डाला देसी घी, मोयन। मोयन डालने से पूरी बहुत ही बढ़िया लजीज स्वादिष्ट बनेंगी। और पानी डालकर बहुत नरम मुलायम आटा गूंथ लेंगे। उधर हमारा आटा लगकर तैयार हो गया, इधर हमारा हाल हलवा भी जम चुका है। अब हम उसको चाकू से इस तरह से पीस में काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे घर में इसी तरह से हलवा बनाया जाता है कि मैं उसको इस तरह थाली में जमाती हूँ और इस तरह से उसके पीस निकालती हूँ और मैं इस तरह से अपनी माँ को प्रसाद खिलाती हूँ। तो आप लोग कैसे बनाते हैं प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा। जो बच्चे पीजी रहते हैं या जो नई नई हमारी बहुएं हैं जिनको प्रसाद बनाना नहीं आता, वो इस तरह से प्रसाद बनाना सीख जाएंगे। तो मैंने हलवे को बर्तन में शिफ्ट कर दिया है, चने को भी शिफ्ट कर दिया है, सब्जी को भी शिफ्ट कर दिया है। अब आएगी पूरी बनाने की बारी। तो आप देख रहे हैं, कन्या मिले तो सही, नहीं मिले तो माँ को भोग लगाकर पूरे परिवार सहित प्रसाद पाएं और अम्बे मात की जय बोलते रहें, मंत्र बोलते रहें, माँ के भेंट गाते रहें और प्रसाद बनाते रहें। फ्रेंड्स, बहुत ही खुशी का और आनंद का ये समय होता है कि माँ हमारे घर पर आई हैं, घर में हैं और प्रेम की बहार है और बहुत सुंदर उत्सव है और बड़ी खुशी खुशी प्रसाद बनाते हैं। मुझे तो बहुत खुशी मिलती है जब मैं प्रसाद बनाती हूँ, माँ का भोग लगाती हूँ, माँ के भजन गाती हूँ, भोग गाती हूँ। तो मेरी आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, आप लोगों को अच्छी नहीं लग रही होगी क्योंकि नवरात्र में दो दो तीन तीन चार चार बार नहाना होता है वॉशरूम जाने की वजह से, तो मेरी आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। फ्रेंड्स, <clears throat> आप लोगों को हो सकता है प्रसाद बनाने का तरीका मेरा बहुत पसंद आए। तो अब बारी आ गई माता की थाली लगाने की। सब्जी अभी गर्म है, ठंडी हो जाएगी तब हम भोग लगाएंगे। मैं तब तक प्लेट में माँ का थाल सजा लेती हूँ। अब ये हमारा थाल सज चुका है, पूजा हो गई है, हम माँ को भोग चढ़ा रही हूँ। इसमें हम हलवा, चना, सब्जी, पूड़ी, लौंग, बतासा, मतलब जो भी आप माँ को प्रेम पूर्वक खिलाना चाहें, इस तरह से हवन कर कर माँ की आहुति लगाएं। पूर्ण आहुति लगानी होती है। हवन करें, मंत्र बोलते रहें। माता रानी के दुर्गा सप्तशती में बहुत मंत्र हैं। जो भी कामना से, जो भी श्रद्धा से, जो भी आप माँ को चढ़ाएंगे, माँ को सब मंजूर होता है। इस तरह से माँ को सब चीज़ चढ़ाते रहें। फिर हमारे यहाँ यूपी की तरफ नगरकोट वाली माता के थापे लगते हैं, एक देसी घी का, एक हल्दी का। तो पहले हम दीवार पर बहुत सुंदर बनाते थे, अब आजकल दीवार पर टाइल हैं और इस तरह से तो मैंने ये सफ़ेद कागज़ पर बनाए हैं। एक हल्दी का थापा है, एक देसी घी का थापा है, ऊपर एक कन्या और एक लांगुरा बनाया जाता है, बीच में माता बन को भोग लगाया उतारी जाती है। और माँ से कहें कि हे माँ, लांगुर को लेकर आप आइए, विराजिए और प्रेम पूर्वक भोग खाइए। हे माँ, जो रूखा सूखा मेरा जो ये भोग बनाया है मैंने, उसको आप पा लीजिए। खुशी खुशी जगदम्बे मात की जय बोलते रहिए, मंत्र बोलते रहिए। और हे माँ, कभी फुर्सत हो तो जगदम्बे निर्धन के घर भी आ जाना, जो रूखा सूखा दिया हमें कभी उसका भोग लगा जाना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कन्या रानी को भोग लगाया। ये देखिए कितने सुंदर चरण, चरण छू लीजिए, दर्शन कर लीजिए। ये मेरी देवती की फ़ोटो है, मेरी भतीजी की बेटी, जो बहुत ही प्यारी है, साक्षात माता का रूप लगती है।
अम्बे मात की जय।
तो इस तरह से फ्रेंड आप लोग भोग बनाइए। जो पीजी रहते हैं बच्चे, जो हमारे बच्चे अभी प्रसाद बनाना नहीं जानते हैं, जो हमारी नई बहुएं हैं, वो इस तरह से प्रसाद बनाकर माँ का भोग लगा सकते हैं। बोलिए अम्बे मात की जय, जगदम्बे मात के, नगर कोटवाली माता की जय, ज्वाला मैया वैष्णो माता की जय। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा।